Hello friends, welcome back to my channel. Restaurant style जब खाना घर पे मिले तो रेस्टोरेंट क्यों जाना। आज मैं बना रही हूँ रेस्टोरेंट स्टाइल गार्लिक नान। इसे हम तंदूर की जगह तवे पे बनाएंगे और वो भी बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। तो चलिए हम आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। गार्लिक नान बनाने के लिए सबसे पहले हम डो लगा लेंगे। तो मैंने यहाँ पे दो कप मैदा लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे मैदा के जगह आटा भी ले सकते हैं, लेकिन आज मैं रेस्टोरेंट स्टाइल नान बना रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे मैदा का यूज़ किया है। अब हम इसमें डालेंगे नमक लगभग हाफ टी स्पून या स्वाद अनुसार, चीनी half teaspoon, baking soda one pinch, baking powder half teaspoon, तेल टू टेबल स्पून और अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ अ कप दही। अब हम सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद अगर ज़रूरत पड़े तो हम इसमें पानी का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दही वाले बाउल में ही थोड़ा सा पानी ले लिया है। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका एक सॉफ्ट डो लगा लेंगे। तो ये डो रेडी हो चुका है। अब हम थोड़ा सा तेल डालकर इसे चिकना कर लेते हैं। डो को अब हम इस तरह से अंदर की तरफ टक कर देंगे और इसे कवर करके हम कम से कम थर्टी मिनट्स के लिए छोड़ देंगे। थर्टी मिनट्स हो चुके हैं। अब हम डो को फिर से एक बार स्मूथ कर लेते हैं। अब हम डो को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। नान की साइज अब अपने हिसाब से थोड़े बड़े या थोड़े छोटे बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे सारे लोइयों को तोड़ लिया है और इसे चिकना भी कर लिया है। अब हम नेक्स्ट प्रोसेस में चलते हैं। अब हम एक लोई लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा मैदा डालकर इसे रोल कर लेंगे। मैं इसे यहाँ पे ओवल शेप में रोल कर रही हूँ। आधा रोल करने के बाद हम इसके ऊपर लगाएंगे ये बारीक कटे हुए गार्लिक, बारीक कटे हुए धनिया के पत्ते और थोड़े से कलौंजी। तो इसे हम अच्छे से इसके ऊपर लगा देते हैं। गार्लिक को आप यहाँ पे जितना छोटा काटेंगे वो नान में उतने अच्छे से ही सेट होगा। अब ये धनिया के पत्ते और कलौंजी भी इसमें लगा देते हैं। अब इसके ऊपर थोड़े से सूखे फ्लावर को डस्ट करेंगे और इसे हम इस तरह से प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। अब नान को हम फिर से थोड़ा सा रोल कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने नान को रोल कर लिया है। अब हम इसे पलट के इसके पीछे वाले पार्ट में ब्रश से या फिर अपने हाथों से थोड़ा सा पानी लगा देंगे, जिससे ये गरम तवे पे अच्छे से चिपक जाए। तो ये रेडी हो चुका है। अब हम इसे सेकने के प्रोसेस में चलते हैं। यहाँ पे मैंने आयरन के तवे को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हम इसमें ये नान डाल देते हैं। तो जिस साइड हमने पानी लगाया है उस साइड को हम नीचे रखेंगे और अब हम इसे हल्का सा प्रेस कर देंगे, जिससे ये नान तवे पे अच्छे से चिपक जाए। नान बनाने के लिए आप आयरन के तवे का ही यूज़ करें, इसमें नान अच्छे से बनता है। इसे हम मीडियम फ्लेम पे इस तरह से बबल्स आने तक सेक लेंगे।
अब हम इसे पलट के इस तरह से आंच पे सेकेंगे। तवे को ऐसे घुमाते रहें ताकि नान सारे तरफ से अच्छे से सिक जाए। गैस के फ्लेम को हम यहाँ पे मीडियम टू हाई रखेंगे। तो आप देख सकते हैं नान एकदम अच्छे से सिक चुका है। अब इसके ऊपर हम बटर लगा देते हैं। बटर कम या ज़्यादा आप अपने पसंद के हिसाब से लगा सकते हैं। अब हम इसे इस तरह से स्क्रैच करके तवे से निकाल देंगे। आप देख सकते हैं ये दूसरे साइड से भी कितने अच्छे से सिक चुका है। अब हम इसी तरह से बाकी नान को भी सेक के तैयार कर लेंगे। तो रेस्टोरेंट स्टाइल गार्लिक नान बनकर तैयार है। इसे आप पनीर की सब्जी या अपनी पसंद की सब्जी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो अगर आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और अपने एक्सपीरियंस कमेंट में ज़रूर शेयर करें। साथ ही साथ मेरे लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाना ना भूलें। Thank you for watching.